वेलकम तो प्रिंस मशीन जो आज आ फ्रेम में देख रहे हो यह 18 इंच की ओनली गेज मशीन है जिसको हम थिकनेस प्लेनर बोलते हैं तो अभी इस मशीन के बारे में मैं आपको थोड़ा सा डेटेल में बता रहा हूं तो यह जो मशीन है यह स्पेरर रोलर के साथ है 18 इंच इसकी विड़ता है और 8 इंच के राउंड इसकी हाइट वैज जो गेज आ उसकी कपेस्ट्री है दोनों तरफ 65 mm की फीड रोलर लगे और यहां दो प्लेन फीड रोलर लगे हुए है दोनों 65 mm डायक लगे हुए है तो क्योंकि ऐसी मशीन है ड्रस्ट्री में चलती है तो मशीन में लूब्रीकेशन होना बहुत जरूरी है बहुत कि यह दिन में कई बार होनी चाहिए तो इसके लिए हमने सेंट्रलाइज एक बार में तेल चला जाएगा और इसी तरह इस साइड हमने यह अलग से दिया हुआ है हर मशीन के साथ अब थोड़ा सा एज सेंपल लूब्रीकेशन अल भी देते हैं ताकि कस्टमर को इस बात का पता रहे कि कौन सा लूब्रीकेशन अल है मोशीन के अंदर डालना यह बहुत ही हैवी डूटी और काफी नबाई में जाके लगा जाते हैं ताकि जब प्लेट उपर जाए तो उपर जाके भी इसमें बिलकुल भी धील ना हो बहुत यह एक कुरिसी से बने होते हैं डबल जैक मशीन होती है गेज के अंदर लिए सेंटर बेट को लॉक करने के लिए एक लॉक यहां दिया हुआ है और एक और लॉक यह सैड़ पर यहां लगाए जाता है कि फीड रोलर्स की मोशन के लिए फीड रोलर को चलाने के लिए इसमें अलग से गेरवक्स प्रवैड किया गया है और गेरवक्स को चलाने के लिए एक मोटर अलग से दी गई है हास पावर जैसी कस्टमर अडवाइज करें वह हम लगा देते हैं लेकिन मिनिम्म पांच हास पावर तो चाहिए ही चाहिए और दोनों मोटरों को चलाने के लिए अलग लग अप्रेट करने के लिए दो स्टार्टर लग लग दिये गए हैं सारा कुछ बहुत अच्छी क्वाल है यह यह जैसे यह लिया घ्र जी त offline रूर्लर ही यह जैसे लिए गर रोलर है तो यह जैनल यह सेबशोन तो यह उल्ग तो इसके लिए थोड़ा सा समय हमें देना पड़ेगा आपको जब भी आपका ओर्डर हमारे पास आएगा तो डिलीबरी टाइम हमेशा एक डेड़ी मिना इसका रहेगा तो दौर वली हमें करें के पारे में बता देया तो प्राइस ना बताने की बहुत वजया है करी लोग पर नौब चारब वाले मशीने पर संद्द दें तो अगर मैं आज इसमें कोई प्राइस जालता हूं तो इसके रेलिमस नहीं रहें जो प्राइस आज है वाज के छे मिने बाद में रहेंगी एक साल बाद में इसलिए हम प्राइस तबी भी अपने वीडियो के नहीं है तो अभी हम आपको थोड़ा सा इसका वर्किंग वीडियो दखा रहे हैं यह जो वुड्ड है यह पूरी 18 इंच ही वीडित के अंदर है इसकी थोड़ी से मशीनिंग करके हम आपको अभी दखा रहे है तो बाई वेट भी लिकड काफी है तो यहां से मशीन आउन कर रहे है तो गयाट पड़ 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 पूर्ड़ वेट कि लाट को शाप्ता है तो बहुत ही बड़ी है फिंशिंग देता है जो स्पेरल रोलर होता है देखो बिल्कुल हम आपको लाई भी दिखा रहे हैं और यह जो मशीन होती है स्पेरल रोलर बाली और विद गेरवक्ष ड्राइव है इसका एक बेनफिट यह भी है कि बिल्कुल सौंड लेस मशीन होती है आपने देखे ही होगा कि मशीन के जो नेचरल वाज है बिल्कुल भी नहीं है मैं आपको अलक से भी मशीन चला के दखा र होती है जो स्पेरल रोलर मशीन होती है ना कि हमारा जो ट्रेड मार्क है यह वुडमेक्स है हम पंजाब के अंदर सरहंद में है चोटा सा टाउन है चंडीगाट से 50 किलोमेटर है लुद्याना से 50 किलोमेटर पहले है हम बाला से 50 किलोमेटर आगे है तो यहां रहने रूने की विवस्ता हो जाती है अगर आप आना चाहते हो हमारी फेक्टरी में तो आप आ सकते हो हमारा जो शहर सरहंद है यह रिलीजिस पेंट व्यू से भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया सिटी है यहां पे सिख हिस्ट्र कि वुसलम हिस्ट्री जैन जैन धर्म सब के मंदर गुर्दवारे वगरा हैं तो कि मोस्ट वेलकम आप हमें वीजट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे चैनल के उपर आप हमेशा हमारी मशीनों के टेक्निकली वीडियो देखेंगे उसके अंदर हम और कोईस मटेरल नहीं डालते हैं तो यह जो नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हो यह मानव इंबरा का नंबर है जो इस प्रेक्ट्री का ओनर है थन्वे पांसो एक आवन जीरो पैसेट चब्बी नाइएट डबल फाइवान जीरो सिक्सवाइव तो सिक्स थैंक यू सो माच पार वाचिंग इस वीडियो ठीक है जी